नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आपको बता दें कि इस वक्त अयोध्या नगरी से जुड़ी एक खबर सामने आ रही है। सूत्रों के मुताबिक इस बार का दीपावली का जो उत्सव होगा, इस दीप उत्सव को मनाने के लिए खुद प्रधानमंत्री Narendra Modi अयोध्या जाने वाले हैं। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। यह खबर आ रही है कि pm modi ayodhya में दीपोत्सव में शामिल हो सकेंगे और गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में नाम दर्ज कराने के लिए पंद्रह लाख दिए जलाए जाएंगे। सत्रह लाख दीपों की व्यवस्था जो है अयोध्या में की गई है। क्या है पूरा मामला, ये विस्तार से जान लेते हैं। अयोध्या में आयोजित दीपोत्सव में इस बार प्रधानमंत्री Narendra Modi शामिल हो सकते हैं। आधिकारिक सूत्रों के अनुसार पीएमओ ने प्रधानमंत्री के अयोध्या दौरे को लेकर कार्यक्रम को अब हरी झंडी मिल गई है। प्रधानमंत्री के आने को लेकर प्रशासनिक तैयारियां भी अयोध्या में अब शुरू हो गई है। प्रधानमंत्री अयोध्या पहुंचने पर रामलला और हनुमान गढ़ी का दर्शन भी करने वाले हैं। सूत्रों के अनुसार प्रधानमंत्री Narendra Modi तेईस अक्टूबर को अयोध्या आएंगे और इसके बाद राज्याभिषेक कार्यक्रम में भी शामिल होंगे। सरयू आरती भी करेंगे, जहां वे सीधे राम की पौड़ी दीपोत्सव में शामिल होंगे। प्रधानमंत्री करीब चार से पांच घंटे अयोध्या में ही रहने वाले हैं और प्रधानमंत्री Narendra Modi का यह दूसरा, अ, जो है अहम अयोध्या दौरा होगा। इससे पहले पांच अगस्त दो हज़ार बीस को वे राम जन्मभूमि परिसर में भव्य राम मंदिर निर्माण के लिए भूमि पूजन में शामिल हुए थे। गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड, अ, की बात करें तो गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड के लिए इस बार पंद्रह लाख दिए जलाए जाने का लक्ष्य दिया गया है और इसके लिए प्रशासन ने सत्रह लाख दियों का व्यवस्था जो है, इंतजाम जो है वो किया है। इसकी तैयारी शुरू कर दी गई है। दीप जलाने की जिम्मेदारी डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय को मिली है। विश्वविद्यालय और महाविद्यालयों के स्टूडेंट के साथ-साथ सामाजिक संगठनों के सहयोग से राम की पौड़ी पर दिए जलाए जाएंगे। अड़तीस घाटों पर अठारह हजार वॉलेंटियर्स दीपों को जलाएंगे। साल दो हज़ार इक्कीस में नौ लाख अड़तालीस हजार दिए जलाए गए थे और इस बार आप देख सकते हैं कि लक्ष्य और भी ज्यादा बड़ा है। अ, जो है, प-, अ, दो हज़ार इक्कीस में जो लक्ष्य था वो नौ लाख अड़तालीस हजार दियों का था और दो हज़ार बाईस में अब इसे पंद्रह लाख दिए कर दिए गए हैं और ये अपने आप में एक बड़ा गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम करेगा। अयोध्या के दीपोत्सव में साउथ कोरिया, त्रिनिदाद समेत देश के प्रतिनिधि भी शामिल होंगे।
इसके अलावा Trinidad, Nepal, Thailand, Indonesia, Sri Lanka, Bhutan, America और वियतनाम देश में रामलीला का मंचन भी किया जाएगा। दीपोत्सव के भव्य बनाने को लेकर लेजर शो भी लगाया जाएगा। प्रोग्राम इसके अलावा झांकियां भी प्रस्तुत होगी। तो आप देख सकते हैं ये बड़ी खबर है कि दीपावली के दिन अयोध्या के लोगों के साथ अयोध्या नगरी में प्रधानमंत्री Narendra Modi अपना समय बिताने वाले हैं। वहां पर दीपोत्सव में भी वो शामिल होने वाले हैं। चार से पांच घंटे अयोध्या में रहने का उनका प्रोग्राम है और इस दीप उत्सव को और खास बनाने के लिए एक नया रिकॉर्ड कायम करने की जो आप कह सकते हैं जिम्मेदारी जो है वो अब उठाई गई है। एक नया रिकॉर्ड कायम करने की बात कही जा रही है। प्रधानमंत्री मौजूद रहेंगे मौके पर। प्रधानमंत्री के जाने से यह और उत्सव अलग आप कह सकते हैं कि रंग में रंग जाएगा और ऐसे में ये काफ़ी आप कह सकते हैं कि एक अहम माना जा रहा है। कहा जा रहा है कि अयोध्या का यह दीप उत्सव अलग होने वाला है, कुछ नया होने वाला है और साफ तौर पर समझ सकते हैं आप कि पंद्रह लाख दियों से जगमगाता अयोध्या क्या भव्य और कितना खूबसूरत लगेगा। इसकी सिर्फ इसकी जो है सिर्फ तब तक के लिए कल्पना की जाती जा सकती है जब तक कि हम उसे अपनी आंखों से देख ना लें, क्योंकि पिछले साल का नज़ारा भी कुछ ऐसा ही था, इतना भव्य कि देखकर आंखें नहीं थकती थी, इतना सुंदर कि आंखों को और देखना था। और इस बार इस भव्यता को और बढ़ाने के लिए, इसकी सुंदरता को और बढ़ाने के लिए अब मार्जिन भी और बढ़ा दिया गया है। जहां पर नौ लाख कुछ हजार दियों से काम चलाया था, एक नया रिकॉर्ड कायम किया था, उस रिकॉर्ड को तोड़कर पंद्रह लाख दियों से अयोध्या को जगमगाया जाएगा। अयोध्या जो कि राम की नगरी है, अयोध्या जहां राम हर रोम रोम में बसते हैं, अयोध्या जहां भगवान राम की वापसी के बाद दिवाली का उत्सव मनाया गया था और इसकी शुरुआत हुई थी, जहां हर घर दीप जलाकर भगवान राम की वापसी, मां सीता की वापसी और लक्ष्मण की वापसी को लोगों ने सेलिब्रेट किया था। उसी अयोध्या नगरी को हर व्यक्ति, हर जो इंसान है वो अपने स्तर पर एक दीपक जलाकर फिर से सेलिब्रेट करेगा और ये दिवाली और भी ज़्यादा खास बनती नजर आएगी। पंद्रह लाख दियों के साथ नया गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड, प्रधानमंत्री की मौजूदगी में दीपोत्सव और सुंदर अयोध्या नगरी जहां भगवान राम, मां सीता और भगवान लक्ष्मण के साथ वहां विराजमान नजर आएंगे। तो साफ तौर पर ये जो आप कह सकते हैं कि इमेजिन किया जा सकता है कि कितना भव्य और कितना खूबसूरत वो नज़ारा होगा, कितना सुंदर वो नज़ारा होगा। और इस नज़ारे को देखने के लिए बस और कुछ ही दिनों का इंतज़ार है कि कुछ दिन बाद ही हमारी दीपावली है और दीपावली के दिन रामलला के दर्शन भी होंगे और दीपों से जगमगाया अयोध्या भी नजर आएगा। ऐसे में अब जिले के जो लोग हैं इस साल दिवाली खास होने की भी उम्मीद लगाए बैठे थे। इस बार तेईस अक्टूबर को दिवाली मनाने के लिए उनके साथ देश के प्रधानमंत्री भी मौजूद होंगे। आधिकारिक सूत्रों के मुताबिक अब पीएमओ की तरफ से हरी झंडी मिलने के बाद जिला प्रशासन अब उनके आने की यानी प्रधानमंत्री आने की तैयारियों में जुट चुकी है। इसके साथ ही इस बार सरयू घाट पर पंद्रह लाख दिए जलाकर विश्व रिकॉर्ड भी बनाया जाएगा। दीपोत्सव को भव्य बनाने के लिए झांकियों की भी प्रस्तुति होगी। सूत्रों के मुताबिक प्रधानमंत्री कार्यालय ने उनके आने की सूचना मिलने के बाद प्रशासन इस कार्यक्रम को लेकर तैयारियों में जुट चुकी है। पीएम सबसे पहले हनुमानगढ़ी और रामलला के दर्शन करेंगे। इसके बाद प्रधानमंत्री भगवान राम के राज्याभिषेक में शामिल होंगे। इसके बाद प्रधानमंत्री भगवान राम के जो है दर्शन करेंगे, सरयू आरती में भी शामिल होंगे, वहां वो जनसभा को भी संबोधित कर सकते हैं। प्रधानमंत्री के अयोध्या दौरे के दौरान यूपी सरकार सरयू नदी के अड़तीस घाटों पर पंद्रह लाख दिए जलाकर वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बनाना चाहती है। इसके लिए राज्य सरकार ने सत्रह लाख दियों का भी इंतजाम किया है। राज्य सरकार ने दिए जलाने की सारी जिम्मेदारी डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय को दी है। विश्वविद्यालय और महाविद्यालयों के स्टूडेंट के साथ साथ सामाजिक संगठनों के सहयोग से अट्ठारह हजार वॉलंटियर राम की पौड़ी पर दिए जलाएंगे। आपको बता दें, इससे पिछले साल दो हज़ार इक्कीस में नौ लाख अड़तालीस हजार दिए जलाए गए थे। दिए जलाने की शुरुआत प्रधानमंत्री के हाथों ही की जाएगी और इसके बाद ये कार्यक्रम जारी रहेगा। आपको बता दें कि Narendra Modi दो, दो बार अयोध्या आने वाले पहले प्रधानमंत्री भी होंगे। इससे पहले किसी भी प्रधानमंत्री ने अयोध्या का एक बार से ज्यादा का दौरा नहीं किया है। अब आप समझ सकते हैं कि ये और भी क्यों अहम माना जा रहा है। प्रधानमंत्री Modi इससे पहले पांच अगस्त दो हज़ार बाईस को भी राम मंदिर के शिलान्यास के कार्यक्रम में शामिल होने के लिए अयोध्या आए थे और अपने दूसरे दौर और, और अपने दूसरे दौर के दौरान प्रधानमंत्री करीब चार पांच घंटे अयोध्या में रहने का जो प्लान है वो बनाया गया है। अयोध्या के दीपोत्सव के दौरान साउथ कोरिया, त्रिनाद समेत भूटान, वियतनाम, इंडोनेशिया, श्रीलंका और देशों में रामलीला का मंचन भी किया जाएगा और दीप उत्सव को और ज्यादा भव्य और सुंदर बनाने के लिए लेजर शो का भी इंतजाम किया जाएगा, जिसे आप देख पाएंगे। और ये सब दीपावली के दिन की शेड्यूल जो है वो रखी गई है। तो ऐसे में हमने आपको ये पूरा मामला जो है बड़े विस्तार से बताया है कि प्रधानमंत्री के क्या कुछ प्लान्स हैं, किस तरीके से दीप उत्सव में शामिल होंगे, उस दिन के क्या क्या काम जो है शेड्यूल किए हुए हैं, क्या नया रिकॉर्ड बनाने के लिए तैयारियां की जा रही है। तो ऐसे में हमने आपको पूरा मामला विस्तार से बताया है और अब इस पूरे मामले पर आपकी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर साझा करें। धन्यवाद।